तो हाय गाइस, हम आ गए हैं फिर से वापस एक काफी बड़ा सा पार्सल या सामान या जो भी बोलो लेके, ये भी बेब्लेड से रिलेटेड है। तो गाइस इस पे हम अभी डिटेल में बात करेंगे और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ, I hope आप भी होगे। तो अगर हो तो मारो फटाक से सब्सक्राइब गाइस, क्योंकि ऐसे अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए डेली बनाता हूँ। तो, तो गाइस सब्सक्रिप्शन की स्पीड कम नहीं होनी चाहिए। तो यस गाइस कर देना, सब्सक्राइब कर दिया फटाक से। चलो अब बताता हूँ क्या है। तो गाइस ये कुछ सामान है जो हम योगी इंस्टिंक्ट भाई से लेके आए हैं और मंडे को गाइस मैं गया था योगी इंस्टिंक्ट भाई के पास, उनके घर पर्सनली ये लेके आया हूं उनसे। और ये सारी चीज़ें, इसमें कुछ चीज़ें हमने परचेस की हैं, बाकी सारी चीज़ें उन्होंने काफ़ी हद तक गिफ्ट में दी हैं। तो उस पर गाइस हम अभी आएंगे, इसको खोलेंगे, देखेंगे क्या क्या यहाँ पे सामान मिला है। तो गाइस आप सब्सक्राइब कर दो, तब तक हम इसको ओपन करते हैं, देखते हैं क्या है आज हमारे पास यहाँ पे। And let's open this guy. तो गाइस हमने पूरा जो रैप था, बहुत खतरनाक टाइप की पैकिंग थी, वो खोल दी है और काफ़ी ज़्यादा बबल रैप निकला है, काफ़ी सिक्योरली पैक किया गया था, जबकि मैं पर्सनली लेके आने वाला था फिर भी। खैर कोई बात नहीं गाइस, ये स्टेडियम नया है, पूरा ब्लैक कलर का निब स्टेडियम है, जो कि मैं आने वाले कुछ टाइम में अनबॉक्स करूंगा। और फिलहाल तो निब रखने का ही मन है तो मैं इसको नया ही बना रहने देता हूँ। ऑलरेडी अपने पास बहुत सारे ओपन स्टेडियम है, इसको खोलने का कोई मतलब है नहीं, तो इसको कर देते हैं साइड में। अब गाइस इस स्टेडियम पे आते हैं। तो ये गाइस you stadium है। पहले तो योगी ब्रो ने बोला था कि दोनों ही तुम ब्लैक ले लो, क्योंकि ब्लैक ही निब में अवेलेबल था और व्हाइट में गाइस न्यू स्टेडियम अवेलेबल नहीं था। तो फिर भी मैंने सोचा कि यार व्हाइट ले लेते हैं, क्योंकि अपने पास ट्रांसपेरेंट है, ब्लैक हमने ले ही लिया तो व्हाइट और ले लेते हैं, तो थोड़ा सा डिफरेंस हो जाएगा, बदलते रहेंगे टाइम टू टाइम और यही मज़ा आता है यार। अभी तो मैं कुछ टाइम तक सोच रहा हूँ व्हाइट ही यूज़ करना चाहिए अपने वीडियोज़ में। काफ़ी दिन प्रो सीरीज़ में हम लोग डिपेंडेंट हो गए थे, अब इस पर स्विच करने का टाइम आ गया है। तो यस गाइस ये एक स्टेडियम हम लोगों ने ले लिया योगी इंस्टिंक्ट से और काफ़ी अच्छी कंडीशन में, ठीक ठाक कंडीशन है, यूज्ड है तो। और वैसे भी गाइस स्टेडियम्स में यूज्ड और निप से बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे स्क्रैचेस हैं, कुछ ही बैटल्स में स्क्रैचेस ये आ जाते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आप नया स्टेडियम ले लोगे तो ज़िंदगी भर वो वैसे ही चमकता रहेगा, दस बारह दिन बाद उसका भी यही हाल होना है। एनीवेज गाइस ये सारी बात हो गई है। अब इधर पे आते हैं, एक ये पार्सल का पैकेट लेके आए थे उनके पास से, ये झोला टाइप का, तो इसमें देखते हैं क्या क्या मिला है हमको। तो गाइस इस झोले में ये सारी चीज़ें हमको मिली। सबसे पहले स्टेडियम की क्लिप्स मिली, जो कि अप्लाई करेंगे अभी एक मिनट में। और गाइस यहाँ पे हमको सबसे पहले मिल जाता विनिंग वेलकरी, तो ये हमने परचेस किया था, तो ये हमने योगी भाई से लिया था, काफ़ी ठीक ठाक प्राइस में मिल गया। और ये स्टारडस्ट वर्जन है, तो ये थोड़ा रेयर वाला है और ये रेगुलर वाला नहीं, आप देख सकते हो इसकी डिस्क का कलर अलग है, इसकी चिप का कलर अलग है। तो यस ये एक स्टारडस्ट वाला विनिंग वेलकरी जो हम कलेक्शन में रखने वाले हैं, क्योंकि हमारे पास का स्टॉक कलर वाला विनिंग वेलकरी मतलब ब्लू कलर में नहीं था, अपने पास व्हाइट कलर था, अपने पास गोल्डन था, बट ये नहीं था। कोई बात नहीं गाइस, अभी मैं दिखा देता हूँ। सबसे पहले ये तीन क्लिक वाले लॉन्चर्स हैं, तो ऐसे ऐसे घुमा के ऐसे क्लिक करना होता है ऐसे।
ऐसे घुमा के गाइस यहाँ पे मिनी बेब्लेड लगता है और ऐसे जब आप दबाते हो तो ये ऐसे घूम के बेब्लेड लॉन्च कर देता है। ऐसा सिमिलर लॉन्चर अपने पास guys M F B mini Beyblades का है, बट ये गाइस बर्स्ट के मिनी बेब्लेड्स का लॉन्चर है, क्लिक वाला। और इससे मैंने ट्राई किया गाइस, इससे एम एफ बी वाले मिनी बेब्लेड्स भी लॉन्च हो जाते हैं, बट ये पावर बहुत कम होता है। और ये तीनों ही गाइस सेम चीज़ हैं, तो हमें लगता है कि किसी ना किसी दिन हमको मिनी वाले बर्स्ट बेब्लेड भी ढूंढने पड़ेंगे। अगर वो कहीं मिलते हैं तो डेफिनेटली ये लॉन्चर्स काम आने वाले हैं अपने। अब गाइस ये दोनों भी मुझे लगता है बर्स्ट के मिनी लॉन्चर्स, बट इनसे गाइस मैंने एम एफ बी के भी मिनी बेब्लेड लॉन्च किए हैं और हो जाते हैं बिना किसी दिक्कत के। तो ये दोनों लॉन्चर भी अपनी जगह काफ़ी सही हैं। ये लॉन्चर हम ले तो आए गाइस, लेकिन इसका रिपकॉर्ड नहीं मिला, तो रिपकॉर्ड मिस आउट हो गया। खैर कोई दिक्कत नहीं है। इधर गाइस तीन एक्स्ट्रा रिपकॉर्ड्स और मिल गई हैं। और ये दोनों गाइस एक्चुअली में हमने लॉन्चर लेने गए थे योगी भाई से, जो कि हमें फ्री में मिले हैं। सारे ही लॉन्चर्स योगी भाई ने फ्री में दे दिए हैं। तो ये दोनों लॉन्चर्स गाइस हमें चाहिए थे अपनी बैटल के लिए, जो कि अपने पास मिनी एम एफ बी भी है। वैसे एक ही चाहिए था क्योंकि एक ऑलरेडी था, बट कोई नहीं, दो दे दिए तो फ़ायदा ही है अपना। तो यस गाइस ये दोनों लॉन्चर्स हमको डेफिनेटली चाहिए थे। तो ये सारे जितने भी लॉन्चर्स आप इधर देख रहे हो, सारे के सारे हमें योगी इंस्टिंक्ट से गाइस मिले हैं as a gift. Yes guys, तो पुराना कस्टमर होने का कुछ ना कुछ तो फ़ायदा होता रहता है। और अभी स्टेडियम क्लिप्स गाइस लगा लेते हैं फटाक से। ये विनिंग वेलकरी अभी हम लोग ट्राई करते हैं कि कैसा है ये बेब्लेड। तो मैं स्टेडियम सेटअप कर लेता हूँ। और गाइस आप लोग बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि क्या हमको ये स्टेडियम ही अब यूज़ करना चाहिए, क्योंकि यार मैं भी थोड़ा प्रो सीरीज से बोर हो गया हूँ। कुछ दिन प्रो सीरीज से हट के स्टैंडर्ड बर्स्ट यूज़ करने का मूड हो रहा है। यस गाइस बताइएगा कि क्या ये स्टेडियम सही रहेगा अपने वीडियोस के लिए, क्योंकि प्रो सीरीज से पहले हम लोग यूज़ करते थे ट्वाइजी का, उससे पहले डीबी, उससे पहले ट्रांसपेरेंट बर्स्ट। अब जाके अपने पास स्टैंडर्ड वाइट वाला बर्स्ट आया है। तो चलो गाइस अब ये सारी बात हो गई है। पहला सबसे पहले बनता है इस विनिंग वेलकरी का टेस्ट पिन, जो कि मुझे डेफिनेटली पता है गाइस बहुत वियर्ड होने वाला है, क्योंकि ये बेब्लेड ही वियर्ड है, क्या ही बोलना है इसके बारे में, करते हैं। और ये गाइस बहुत ज़्यादा इसका स्टेमिना पहली बात तो ख़राब है, और मुझे याद नहीं शायद इस ड्राइवर का नाम वॉल्केनिक या समथिंग कुछ है। तो गाइस ये काफ़ी ज़्यादा अजीब बेब्लेड है, कोई बात नहीं, इसका बैटल करके देखते हैं। रिवाइव फीनिक्स, इसका आर्मर मिसिंग है, कस्टम कॉम्बो है। ये गया फीनिक्स, अब इसकी बारी है, देखते हैं क्या करता है ये। तो गाइस चोजी वेलकरी जितना अच्छा है विनिंग उतना ही वाहियात है सच में। और पता नहीं मेरे पास एक और विनिंग है, उसमें मैंने वॉल्केनिक डैश लगा रखा है, वो काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है। तो आने वाले दिनों में उसकी बैटल इससे कराएंगे गोल्डन वाले विनिंग से, और मुझे लग रहा है गोल्डन वाला इसको गाइस आसानी से हरा देगा। अब फॉर्नियस से भी एक बार बना के देख लेते हैं बैटल।
ये तो यार धोखा से, धोखे से गाइस हो गया। ये थोड़ा मिस्टेक हो गया मेरे से, मैंने बगल में ही लॉन्च कर दिया, पूरा फ़ायदा उठा लिया वेलकरी ने। फिर से कर देता हूँ, फिर से कर देता हूँ। ये गया, अब इसकी बारी है। मुझे पता है गाइस ये जीत नहीं पाएगा, मुश्किल ही लग रहा है मुझे फिर से। और ये लो हार गया। तो गाइस इसको हम सिर्फ कलेक्शन के लिए लाए हैं। और ये बेब्लेड अच्छा है, बट इसका ड्राइवर बहुत ही वाहियात है हमेशा की तरह। और वॉल्केनिक डैश है मेरे पास, वो थोड़ा पता नहीं कैसे अच्छा परफॉर्म करता है। एनीवेज गाइस आप बताइएगा आज का वीडियो आपको कैसा लगा। और योगी भाई को पहली बात थैंक यू ये सारे फ्री लॉन्चर्स देने के लिए, और काफ़ी अच्छा रहा, मैं उनके यहाँ गया, काफ़ी टाइम स्पेंड किया। तो गाइस योगी भाई के पास गए, टाइम स्पेंड किया, काफ़ी मज़ा आया। और ये सारे फ्री के लॉन्चर्स ले आए और अपना सामान भी उठाना जो कि दो स्टेडियम और एक बेब्लेड। तो यस गाइस यही था आज के लिए। और गाइस आप बताइएगा आपको ये वाला स्टेडियम कैसा लगा, और इसी में सारे वीडियोस आने वाले हैं। तो आज के लिए इतना ही गाइस, मैं चलता हूँ और मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गाइस बाय।